Hello friends, welcome to exam Soch पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम करेंगे मौर्य काल का संपूर्ण निचोड़। मौर्य काल के टॉप 60 प्रश्न जो आपके सभी एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, मैंने सिलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं जो आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स, मैंने सारे क्वेश्चन विथ टैग लिए हैं कि कौन सा क्वेश्चन किस एग्जाम में और कब पूछा गया है, वो भी आप इस वीडियो में जानेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र कौन था? इस क्वेश्चन को SSC cgl 2017 में पूछा गया है। चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र कौन था? बिंदुसार था। चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र बिंदुसार था और बिंदुसार का पुत्र अशोक था। बिंदुसार का पुत्र अशोक था और बिंदुसार चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय साम्राज्य किसने स्थापित किया था? तो प्रथम भारतीय साम्राज्य किसने स्थापित किया था? यूपीपीसीएस 2012 में इस क्वेश्चन को पूछा गया है। चंद्रगुप्त मौर्य ने प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया था। चंद्रगुप्त मौर्य ने, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? तो यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? चंद्रगुप्त मौर्य ने यूनानियों को भारत से बाहर निकाला था, चंद्रगुप्त मौर्य ने। एसएससी 2011 में इस क्वेश्चन को पूछा गया है। सांची का स्तूप का निर्माण किसने किया था? तो सांची के स्तूप का निर्माण किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अशोक ने सांची के स्तूप का निर्माण कराया था। अशोक ने, सम्राट अशोक ने। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? ये क्वेश्चन आप अभी कर चुके हैं। चंद्रगुप्त मौर्य ने यूनानियों को भारत से बाहर निकाला था। अगला क्वेश्चन है, बिंदुसार के शासन के दौरान अशांति कहां पर थी? तक्षशिला में थी। तक्षशिला जो कि विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय माना जाता है, यहां पर बिंदुसार के शासन के दौरान अशांति थी और इस अशांति को रोकने के लिए सम्राट अशोक को भेजा था बिंदुसार ने। सम्राट अशोक जो कि बिंदुसार के पुत्र थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य की राजधानी कहां पर स्थित थी? तो मौर्य साम्राज्य की राजधानी कहां पर थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पाटलिपुत्र थी। मौर्य साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र थी। SSC cgl 2016 में इस क्वेश्चन को पूछा गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है? तो किसके ग्रंथों में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है? विशाख दत्त के ग्रंथों में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन किया गया है, विशाख दत्त के ग्रंथों में। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहां पर गुजारे थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहां पर गुजारे थे? श्रवणबेलगोला में गुजारे थे। अपने अंतिम दिन चंद्रगुप्त मौर्य ने श्रवणबेलगोला में गुजारे थे। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाणक्य किसके प्रमुख सलाहकार थे? तो चाणक्य किसके प्रमुख सलाहकार थे? चंद्रगुप्त मौर्य के प्रमुख सलाहकार थे। चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु थे चाणक्य, चंद्रगुप्त मौर्य के।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन पर विजय प्राप्त की थी? तो किस मौर्य राजा ने दक्कन पर विजय प्राप्त की थी? कुणाल ने, बिंदुसार ने, चंद्रगुप्त मौर्य ने या फिर अशोक ने? तो किसने दक्कन पर विजय प्राप्त की थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने दक्कन पर विजय प्राप्त की थी, चंद्रगुप्त मौर्य ने। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन किस घटना से आया था? तो अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन किस घटना से आया था? कलिंग युद्ध की घटना से अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन आया था, कलिंग युद्ध की घटना से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम्राट अशोक किसके उत्तराधिकारी थे? तो सम्राट अशोक किसके उत्तराधिकारी थे? बिंदुसार के उत्तराधिकारी थे, बिंदुसार के पुत्र थे सम्राट अशोक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को किस वर्ष पराजित किया था? 305 ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को पराजित किया था 305 ईसा पूर्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवानाम प्रिय के नाम से कौन विख्यात हैं? तो देवानाम प्रिय के नाम से कौन विख्यात हैं? अशोक हैं, जिन्हें देवानाम प्रिय के नाम से भी जाना जाता है, अशोक, सम्राट अशोक को। नेक्स्ट क्वेश्चन, चाणक्य का एक अन्य नाम क्या था? विष्णुगुप्त था। चाणक्य का एक अन्य नाम विष्णुगुप्त था और चाणक्य को कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेगस्थनीज कौन था? तो मेगस्थनीज कौन था? एनडीए 2014 में इस क्वेश्चन को पूछा गया है। मेगस्थनीज कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य की राज्यसभा में यूनानी राजदूत था। चंद्रगुप्त मौर्य की राज्यसभा में यूनानी राजदूत था मेगस्थनीज और इसे सेल्यूकस ने भेजा था चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडिका किसने लिखी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिका किसने लिखी है? इस क्वेश्चन को सभी एग्जाम में बार बार पूछा गया है। इंडिका को लिखा है मेगस्थनीज ने, जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में एक यूनानी दूत था। मेगस्थनीज ने इंडिका पुस्तक को लिखा है। अगला क्वेश्चन है, मौर्य वंश का अंतिम सम्राट कौन था? तो मौर्य वंश का अंतिम सम्राट कौन था? बृहद्रथ था। मौर्य वंश का, वंश का अंतिम सम्राट बृहद्रथ था और चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, मेगस्थनीज किसका दूत था? सेल्यूकस का दूत था मेगस्थनीज, सेल्यूकस का दूत था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अशोक ने किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म को अपनाया था? उपगुप्त से प्रभावित होकर अशोक ने बौद्ध धर्म को अपनाया था। उपगुप्त से प्रभावित होकर अशोक ने बौद्ध धर्म को अपनाया था और कलिंग युद्ध के बाद ही अशोक ने बौद्ध धर्म को अपना लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वंश ने मौर्य वंश की जगह ली थी? शुंग वंश ने मौर्य वंश की जगह ली थी। मौर्य वंश के बाद शुंग वंश आया था भारत में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र कौन था? बिंदुसार था। चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र बिंदुसार था और बिंदुसार का पुत्र अशोक था, सम्राट अशोक था। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध गुरु चाणक्य निम्नलिखित में से किस विद्या केंद्र से संबंधित हैं? तो चाणक्य किस विद्या केंद्र से संबंधित हैं? तक्षशिला से संबंधित हैं। तक्षशिला में ये पढ़ाते थे चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु चाणक्य। अगला क्वेश्चन है, कौटिल्य द्वारा रचित प्रसिद्ध पुस्तक कौन सी है? कौटिल्य यानी कि चाणक्य के द्वारा रचित प्रसिद्ध पुस्तक कौन सी है? अर्थशास्त्र है। अर्थशास्त्र को लिखा है चाणक्य यानी कि कौटिल्य ने। अगला क्वेश्चन है, किस मौर्य शासक को अमित्रघात के नाम से जाना जाता है? तो किस मौर्य शासक को अमित्रघात के नाम से जाना जाता है? बिंदुसार को कहा जाता है अमित्रघात, बिंदुसार को। नेक्स्ट क्वेश्चन, कलिंग युद्ध किस वर्ष में हुआ था? तो कलिंग युद्ध किस वर्ष में हुआ था? दो सौ इकसठ ईस्वी में हुआ था कलिंग युद्ध, दो सौ इकसठ ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के शिलालेख पर किस लिपि का प्रयोग किया गया था? तो अशोक के शिलालेखों पर किस लिपि का प्रयोग किया गया था? ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया गया था अशोक के शिलालेखों पर। अगला क्वेश्चन है, अपने शिलालेखों में अशोक सामान्यतः किस नाम से जाने जाते हैं? प्रियदर्शी के नाम से जाने जाते हैं। अशोक के अधिकांश शिलालेखों में अशोक को प्रियदर्शी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य काल के दौरान शिक्षा का सबसे बड़ा प्रसिद्ध केंद्र निम्न में से कौन सा था? तो मौर्य काल के दौरान शिक्षा का सबसे प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? तक्षशिला था। तक्षशिला शिक्षा का सबसे प्रसिद्ध केंद्र था मौर्य काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिंदुसार किसका पुत्र था? तो बिंदुसार किसका पुत्र था? आप सभी अभी पढ़ चुके हैं, चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था बिंदुसार, चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक की धम्म नीति का मुख्य सिद्धांत क्या था? अशोक की धम्म नीति का मुख्य सिद्धांत क्या था? स्वनियंत्रण था, स्वनियंत्रण। अगला क्वेश्चन है, अशोक के अभिलेख को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप ने सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था, जेम्स प्रिंसेप ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अशोककालीन अभिलेख खरोष्ठी लिपि में लिखा गया है? शाहबाजगढ़ी का अशोक का शाहबाजगढ़ी का अभिलेख खरोष्ठी लिपि में लिखा गया है, शाहबाजगढ़ी का अभिलेख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक अभिलेख में अशोक के व्यक्तिगत नाम का उल्लेख मिलता है? मास्की अभिलेख में, अशोक के मास्की अभिलेख में अशोक के व्यक्तिगत नाम का उल्लेख मिलता है, अशोक के मास्की अभिलेख में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अभिलेख में अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है? तो किस अभिलेख में अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है? भाभू, भाभू स्तंभ लेख में, भाभू स्तंभ लेख में सम्राट अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है, भाभू स्तंभ लेख में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा है। तो अशोक के शिलालेखों में कौन सी भाषा प्रयुक्त की गई है? अशोक के अधिकांश शिलालेखों में प्राकृत भाषा का प्रयोग किया गया है, प्राकृत भाषा यूज की गई है अशोक के अधिकांश शिलालेखों में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य वंश के शासन के दौरान स्थानिक कौन था? तो मौर्य वंश के शासन के दौरान स्थानिक कौन था? जिला प्रशासन, जिला प्रशासक स्थानिक हुआ करता था। मौर्य शासन के दौरान जिला प्रशासक को स्थानिक कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनानी लेखक जस्टिन द्वारा किसे सेंड्रोकोट्स कहा गया था? तो सेंड्रोकोट्स किसे कहा गया था? चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोट्स कहा गया है, चंद्रगुप्त मौर्य को। अगला क्वेश्चन है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? राजनीतिक नीतियों पर प्रकाश डाला गया है, राजनीतिक नीतियों पर प्रकाश डाला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में डायमेकस भारत आया था? बिंदुसार के शासनकाल के दौरान डायमेकस भारत आया था, बिंदुसार के शासनकाल के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पुराना राजवंश है? तो सबसे पुराना राजवंश कौन सा है? मौर्य वंश सबसे पुराना राजवंश है, मौर्य वंश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिंदुसार के दरबार में कौन राजदूत था? डायमेकस था। बिंदुसार के दरबार में राजदूत था डायमेकस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य काल में निम्न में से कौन सी मुद्रा प्रचलन में थी? पड़ मुद्रा प्रचलन में थी। मौर्य काल में पड़ मुद्रा चलती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के अभिलेखों की रचना में कितनी लिपियों का प्रयोग किया गया है? तो कितनी लिपियों का प्रयोग किया गया है अशोक के अभिलेखों की रचना में? चार लिपियों का प्रयोग किया गया है अशोक के अभिलेखों की रचना में, चार लिपियों का प्रयोग किया गया है। एमपीपीएससी 2008 में इस क्वेश्चन को पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनानी लेखकों ने किस मौर्य शासक को अमित्रघात की संज्ञा दी है? इस क्वेश्चन को आप अभी पढ़ चुके हैं, बिंदुसार को अमित्रघात कहा जाता है, बिंदुसार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अशोक का उत्तराधिकारी था? तो अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? कुणाल था। अशोक का उत्तराधिकारी कुणाल था। अगला क्वेश्चन है, वो शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या की थी? अशोक था जिसने अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या की थी। राज सिंहासन पर बैठने के लिए अशोक ने अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले किया था? मेगस्थनीज ने सबसे पहले भारत का दौरा किया था, मेगस्थनीज ने। और मेगस्थनीज ने इंडिका पुस्तक लिखी है जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के शासनकाल में बौद्ध सभा किस नगर में आयोजित की गई थी? तो अशोक के शासनकाल में बौद्ध सभा किस नगर में आयोजित की गई थी? पाटलिपुत्र में आयोजित की गई थी, पाटलिपुत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंद वंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया था? मौर्य वंश ने शासन किया था। नंद वंश के पश्चात मौर्य वंश ने शासन किया था मगध पर। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीन रूप कौन सा है? ब्राह्मी है। आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीन रूप ब्राह्मी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजुक कौन थे? तो राजुक मौर्य काल में कौन हुआ करते थे? मौर्य शासन में अधिकारी होते थे। राजुक मौर्य शासन में अधिकारी होते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के शासन में प्रतिवेदक क्या करते थे? घटनाओं की सूचना देते थे। प्रतिवेदक घटनाओं की सूचना देते थे। अशोक के शासनकाल में प्रतिवेदक घटनाओं की सूचना देते थे। अगला क्वेश्चन है, अशोक के किस लेख में बौद्ध पुस्तकों का उल्लेख है? अशोक के भाभरू लेख में बौद्ध पुस्तकों का उल्लेख किया गया है, भाभरू लेख में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक के शिलालेखों से हमें क्या जानकारी मिलती है? अशोक के शिलालेखों से हमें क्या जानकारी मिलती है? ऑप्शन ए है उसकी राजनीतिक नीति का, उसके साम्राज्य के विस्तार का, उसके धार्मिक विचार का, या फिर ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, अशोक के शिलालेखों से अशोक के शासनकाल की प्रशासनिक नीति, साम्राज्य का विस्तार और धार्मिक विचार, इन सभी की जानकारी मिलती है अशोक के शिलालेखों से। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसकी नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। कमेंट करके बताइए कि आपको ऐसी वीडियोस कैसी लगती हैं, क्या हम ऐसी और भी वीडियोस बनाएं, ये आप ज़रूर कमेंट में बताइएगा। टेलीग्राम चैनल को अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।